बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी welcome to Multan homeopathic college. आज मटीरिया का फ़र्स्ट मेडिसिन जो हम अपना फ़र्स्ट लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं, हमारी पहली दवाई है ब्रायोनिया एल्बम। ब्रायोनिया एल्बम जिसे नॉर्मली ब्रायोनिया कहा जाता है, प्रैक्टिस में इसे ब्रायोनिया एल्बम कहा जाता है। ब्रायोनिया का मुकम्मल नाम ब्रायोनिया एल्बा है, जबकि आम फहम ज़बान में नॉर्मली हम इसको ब्रायोनिया के नाम से पुकारते हैं। ब्रायोनिया एल्बा लातीनी ज़बान के दो अल्फाज ब्रायोनिया और एल्बा का मजमुआ है, जिसमें ब्रायोनिया से मुराद जल्दी उगना, जबकि अल्बा लातीनी ज़बान के लफ्ज़ एल्बस से लिया गया है, जिससे मुराद सफ़ेद है। अगर हम इस दवा का नाम ब्रायोनिया एल्बम यानी ब्रायोनिया एल्बा के मुतालब का बगौर मुताला करेंगे तो हमें पता चलेगा कि ब्रायोनिया कई सालों तक ज़िंदा रहने वाला या कई सालों तक चलने वाला पौधा है। इसका पौधा पूरी, इसका पौधा जो है वो जल्दी जल्दी उगता है पूरा मुकम्मल, लेकिन इसकी दवाई जो है वो इसकी फूल और जड़ इससे हम बनाते हैं। किस तरह, ये मैं आपको बताऊंगी। इसकी दवाई के बनाने के लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं वो इस पौधे का कौन सा हिस्सा है? वो इस पौधे का हिस्सा है इसकी जड़ और इसका पत्ता। अब ब्रायोनिया एल्बम के अल्बा के जो मुतरादिफ सिनोनिमस नेम्स हैं वो हैं, इसको दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ नामों के साथ पुकारा जाता है। जैसा कि बाज़ इलाकों में इसे वाइल्ड हॉप्स के नाम से जानते हैं, कुछ में ब्लैक ब्रेड कहते हैं, कुछ अफराद इसे वाइट ब्रायोनिया के नाम से मंसूब करते हैं। कुछ इंडिया के संग, इंडिया के इलाके में इसे ईश्वर लंगी के नाम से जाना जाता है, जबकि संस्कृत में ईश्वरी के नाम से जाना जाता है। इसके मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ नाम हैं, जबकि इंग्लिश में इसे ब्रायोनिया एल्बा कहते हैं। इसकी हैबिटेट यानी कि जाय पैदाइश ये ज़्यादातर यूरोप के इलाकों में पाया जाता है, यूरोप के वस्ती और जनूबी इलाकों में इसकी जाय पैदाइश यूरोप में है, जबकि पाकिस्तान में भी इसकी पैदाइश है। पाकिस्तान, भारत और शाम में इसके जंगलात मिलते हैं। इस पौधे को जर्मनी और फ्रांस के भी बाज़ हिस्सों में पाया गया है। नेक्स्ट आपके पास पिक्चर है इसकी मखसूस अलामात। अब ब्रायोनिया अल्बा की मखसूस अलामात मैं आपको बताऊंगी, जिन अलामतों से आप इस दवा का इंतख़ाब करेंगे। पहली अलामत आपकी है, आपके सामने स्क्रीन पर है, उसमें है तकलीफ़ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हैं।
तकलीफ़ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हैं, ये इसकी मखसूस यानी करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स की पहली अलामत है कि तकलीफ़ का आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना। ब्रायोनिया के मरीज़ की अलामात में अहम बात यह है कि इस दवा के तमाम अलामात आहिस्ता आहिस्ता तसलसल के साथ बढ़ती हैं। मर्ज़ ख़्वाह नया हो या ना हो, नया है पुराना है, लेकिन इसकी अलामतें जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हैं। मसलन शुरू शुरू में मरीज़ थकावट, सुस्ती और काहिली की शिकायत करता है। कुछ अरसे बाद वो जिस्म में दर्दों की शिकायत करता है जो कि हरकत करने से बढ़ते हैं। कौन? दर्द हरकत करने से बढ़ते हैं। आखिरकार ये दर्द मुस्तकिल शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। यानी शुरू में पेशेंट क्या कहता है कि मुझे थकावट, सुस्ती और काहिली है, लेकिन थोड़ा अरसा गुजरने के बाद वो शिकायत करता है कि मुझे दर्द हैं, जो दर्द बाद में मुस्तकिल शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। उसके बाद इसकी डिटेल है। नेक्स्ट आपका है खुश्की। मैं आपको एक एक चीज़ एक एक लाइन पढ़कर नहीं बताऊंगी, आपको मखसूस बता दूंगी, बाकी आप इसकी रीडिंग करते जाएंगे तो आपको पता चलता जाएगा। अगली अलामत है खुश्की। ब्रायोनिया की सबसे ख़ास अलामतों में से एक ख़ास अलामत है खुश्की, जो कि मुंह से मक़अद तक नुमायाँ तौर पर देखने को मिलती है। मुंह से मक़अद तक खुश्की की वजह से मरीज़ के होंठ खुश्क, फटे हुए, मुरझाए हुए महसूस होते हैं। मुंह का जायका खुश्क और तल्ख होता है। अब इसकी खुश्की में कब्ज़, कॉन्स्टिपेशन बहुत ज़्यादा ख़ास अलामत है। उसका पखाना सख्त, लंबा और जली हुई लकड़ी की मानिंद होता है और ख़ारिज करते वक्त यानी पास आउट करते वक्त शदीद तकलीफ़ होती है। नेक्स्ट है इसकी प्यास, ब्रायोनिया अल्बा की प्यास। इसमें प्यास यानी कि खुश्की ज़्यादातर पाई जाती है। इस खुश्की के साथ एक और अलामत जो मद्देनज़र रखी गई है वो है प्यास। पहली अलामत मैंने आपको आहिस्ता आहिस्ता तकलीफ़ का बढ़ना, नेक्स्ट थी खुश्की और थर्ड है आपकी प्यास। इसमें प्यास इतनी ज़्यादा होती है, खुश्की के बायस मरीज़ की प्यास बढ़ जाती है क्योंकि उसकी मुंह से मक़अद तक खुश्की ही खुश्की है, तो उस खुश्की की वजह से उसकी प्यास भी बहुत ज़्यादा है। मरीज़ को थोड़ा पानी पीने से तस्कीन नहीं होती, यानी उसको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने की ख्वाहिश होती है और ठंडे पानी की ख्वाहिश होती है। खुश्क और प्यास के सिलसिले में आर्सेनिकम, पल्साटीला, इन अद्वियात को भी याद रखना चाहिए। आर्सेनिक के मरीज़ को प्यास होती है, मरीज़ जल्दी जल्दी और बार बार पानी पीना चाहता है, लेकिन मिकदार में कम। इसी तरह जो पल्साटीला का मरीज़ है उसकी अजीब बात यह है कि प्यास होती है उसके बावजूद मुंह खुश्क होने के मरीज़ को प्यास नहीं होती, यानी वो प्यास नहीं है पल्साटीला में जो आर्सेनिक में और ब्रायोनिया में है। मर्कसाल में बावजूद मुंह से राल बहने के भी मरीज़ हद से ज़्यादा प्यासा होता है।
अगली अलामत है सुइयाँ चुभने वाले दर्द। सुइयाँ चुभने वाले दर्द यानी ब्रायोनिया के जो दर्द हैं, उन दर्दों में एहसास किस चीज़ का पाया जाता है कि जहाँ मरीज़ को तकलीफ़ है, दर्द है, वहाँ उसे सुइयाँ चुभने का सा एहसास होता है। ये दर्द एक जोड़ से दूसरे जोड़ में मुंतकिल होते हैं, यानी उसे महसूस होता है कि अभी मुझे एक जोड़ में दर्द था, चुभने वाला, सुइयाँ चुभने वाला, लेकिन थोड़ी देर बाद वो महसूस करता है कि मेरा दर्द एक जोड़ से दूसरे जोड़ में मुंतकिल हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट आपकी जो अलामत है वो है हरकत से इजाफ़ा, दबाने से कमी। हरकत से इजाफ़ा और दबाने से कमी ब्रायोनिया की ख़ास अलामतों में से एक अलामत है। वो किस तरह के इसके मरीज़ में जब हरकत करता है तो उसकी अलामतों में इजाफ़ा हो जाता है और दबाने, जब उसको दबाया जाता है तो उसको महसूस होता है कि मेरी तकलीफ़ में कमी आ गई है। नेक्स्ट है सर दर्द। सर दर्द में भी ब्रायोनिया बहुत अच्छा काम करती है। इसकी अलामतों को देखते हुए कि इसके दर्द किस तरह के हैं, सर फटने का एहसास है, मतली और चक्कर हैं, सुबह सवेरे सर में दर्द है, तो इन सारी अलामतों में भी ब्रायोनिया बहुत अच्छा काम करती है। इसकी डिटेल सारी आपको मैंने सेंड की है पिक्चर के थ्रू, ये आप देखेंगे पढ़ेंगे तो आपको डिटेल्ड समझ में आ जाएगी। नेक्स्ट आपका है बुखार। ब्रायोनिया के बुखार कौन कौन से हैं, इसमें भी बुखार में भी आप ब्रायोनिया को अलामतों के मुताबिक देखते हुए ब्रायोनिया का इस्तेमाल कर सकते हैं। बार बार आने वाला बुखार यानी बारी का बुखार, इसमें ब्रायोनिया बहुत अच्छा काम करती है। मलेरिया बुखार में बहुत अच्छा काम करती है। सिम्टम्स को नज़र मद्देनज़र रखते हुए आप इसका इस्तेमाल पेशेंट के लिए कर सकते हैं। नेक्स्ट है वरम। वरम ब्रायोनिया के इस दवा में वरम जिस्म के अज़ा और जिस्म में वरम का एहसास, अंदरूनी झिल्लियाँ, सफ़ेद रेशों, जोड़ों और असाबी झिल्लियों तक महदूद नहीं हुआ करता। वरम जो हैं वो सिर्फ अंदरूनी झिल्लियों तक, सफ़ेद रेशों तक, जोड़ों तक, असाबी झिल्लियों तक महदूद नहीं हुआ करते, बल्कि ब्रायोनिया के वरम दिमाग के पर्दों और दिमाग के पर्दों से होते हुए हरा मगज़ में या दीगर अज़ा में पहुंचते हैं। यानी इसके जो वरम है वो मखसूस नहीं है कि यहाँ यहाँ है, दिमाग के पर्दों तक से हरा मगज़ तक जाने वाले इसके वरम हैं। नेक्स्ट है आपका मैदे की अलामात। आलात हज़म में भी, यानी कि आपके मैदे के जो हज़म होने का अलामत है उसमें भी ब्रायोनिया बहुत अच्छा काम करती है कि मरीज़ को, इसके मैदे के मरीज़ को अपने मैदे पर पत्थर का एहसास होता है, प्यास के साथ और मुंह का जायका कड़वा और हरकत करने से या उठने से मरीज़ को मतली और कै होती है। <clears throat> उसके बाद इसकी और अलामतें शुरू हो गई। नेक्स्ट है इसका ब्रायोनिया क्रॉनिक अमराज के लिए। अब ये क्रॉनिक अमराज के लिए क्या है कि इसकी तमाम अलामात आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। तो ये मुज़म्मन अमराज क्रॉनिक डिज़ीज़ में बहुत गहरा असर रखती है। ख़ुसूसन जिगर की गहरी बीमारियों में बहुत अच्छा काम करती है। इसी तरह हेपेटाइटिस बी में भी बहुत मुफीद है। जिगर के कैंसर में इसे ज़रूर इस्तेमाल करवाया जाता है अलामात को मद्देनज़र रखते हुए। जबकि डॉक्टर ने जवाब दे दिया, यानी लाइलाज अमराज में भी मरीज़ को चंद दिन का मेहमान तसव्वुर करते हैं, जबकि भाई इसका तो मर्ज़ अब ख़त्म है, डॉक्टर ने इलाज दे दिया, ला इलाज कह दिया है, तब भी आप इसको अगर ब्रायोनिया दें तो अल्लाह ताला के हुक्म से वो अपना ज़रूर बेहतरी की तरफ आ सकता है। नेक्स्ट इसकी अलामत है मौसम की तब्दीली से पैदा शुदा तकालीफ। मौसम की तब्दीली की वजह से अचानक से जो गर्मियों के आगाज़ में शुरू हो जाती हैं, सर्दियों का ख़त्म होने के बाद और गर्मियों का आगाज़ है, उसमें जो तकलीफ़ पैदा होती हैं तो उनमें भी ब्रायोनिया बहुत अच्छा काम करती है, ख़ुसूसन नमूनिया। नमूनिया में जो मतलब नमूनिया बुखार हो जाता है कि अमूमन दाएँ तरफ ही होता है, लेटा रहता है, इस तरह की तमाम अलामतों में मरीज़ की बहुत अच्छा काम करती है ब्रायोनिया। मुझे उम्मीद है आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा, समझ आया होगा। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। और आज का लेक्चर यहीं तक था। Thank you very much.